एक थी शबरी। रामायण के बारे में थोड़ा बहुत जानने वाले लोग भी उनके नाम से परिचित होते हैं। प्रभु श्री राम की प्रतीक्षा में वो बुढ़ापे तक हर रोज अपने आश्रम का रास्ता साफ करती, झाड़ू लगाती रही थी। चूंकि कथाएं श्री राम द्वारा शबरी माता के जूठे बेर खाने की है, इसलिए अंदर से जातिवादी और ऊपर से गोल गोल बातें बनाने वाले कई सूरमा उनकी चर्चा जात पात और छुआछूत मिटाने के नाम पर भी करते रहते हैं। रामायण के साथ ही शबरी माता की कथा समाप्त नहीं होती। Madhya Pradesh के Vidisha, Gwalior, Bhind, Datia इत्यादि इलाकों में एक जनजाति होती है Sahariya. ये जनजाति अपना इतिहास माता शबरी से ही जोड़ना शुरू करती है और मानती है कि वो शबरी के परिवार के सदस्य थे। इस जनजाति का कोई लिखित इतिहास उपलब्ध नहीं होता, इसलिए जब Sahariya जनजाति की बात होती है तो स्वयं को माता शबरी का वंशज मानना दोहरा दिया जाता है। दूसरे किस्से के मुताबिक जब ब्रह्मा ने मनुष्यों को बनाया तो Sahariya को चौकी पर बीच में जगह दी गई और ब्रह्मा दूसरे मनुष्यों को बनाने में जुट गए। दूसरे मनुष्य आते गए और Sahariya को किनारे खूंटी की ओर धकेलते गए। Sahariya लोगों को जगह देने के लिए खिसकता गया और कोने में जा पहुंचा। जब ब्रह्मा ने ये देखा कि ये मनुष्य इतना सीधा बन पड़ा है कि ये अपनी जगह बचाना तक नहीं जानता, तो उन्होंने सर धुन लिया। गुस्से में उन्होंने Sahariya को पृथ्वी पर जंगलों में बसने कहा और तब से Sahariya जंगलों में ही रहते हैं। आज ये Sahariya संरक्षित कहलाने वाली जनजातियों में से है। जैसा कि Madhya Pradesh के इलाकों की चर्चा से आपने अंदाजा लगा लिया होगा, इनकी थोड़ी सी आबादी का इलाका वही था जहां भाजपा के मुख्यमंत्री महोदय ने कुनो अभ्यारण्य बनवा रखा है और प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी जी के विशेष प्रयासों से विदेशों से लाकर चीते बसाए जा रहे हैं। जंगल के लिए भारत में जो कानून है वो फिरंगी दौर के हैं और उनसे भारतीय लोगों का भला तो हो नहीं सकता। उस दौर में जो कानून बने थे उनसे जंगल में तेंदू पत्ता चुनना, गोंद इकट्ठा करना, शिकार या मछली मारना, मधु, महुआ या जड़ी बूटी इकट्ठा करना इत्यादि अपराध हो जाता है। जाहिर है ऐसे कानूनों के बारे में जनजातियों के लोगों को शायद ही पता हो या अनुमान होगा। इस वजह से कोई गलती किए बिना ही सिर्फ अपनी सांस्कृतिक विरासत को आगे बढ़ाते हुए वो अपराधी घोषित हो जाते हैं। Sahariya जनजाति के साथ भी यही हुआ। अभ्यारण्य बना तो उन्हें जंगलों से बाहर निकाल दिया गया। इस बात के लिए कोई मुआवजा मिला या नहीं मिला मालूम नहीं। अगर मुआवजा मिला भी हो तो अपने जमीन जंगल का ही नहीं, उनके छूटने से जो सांस्कृतिक नुकसान हुआ उसकी भरपाई आर्थिक तौर पर कैसे हो सकती है? स्वास्थ्य आदि की दृष्टि से आज देखा जाए तो कुपोषण और टी बी Sahariya जनजाति में आम है। उनके अनुवांशिक इतिहास पर जीवाजी विश्वविद्यालय Gwalior में शोध भी चल रहा है ताकि उनकी बीमारियों के अनुवांशिक कारण ढूंढे जा सकें। ऐसी स्थिति में जब उन्हें एक जगह इकट्ठा अपने गांव में रहने देने के बदले प्रवासी मजदूर बना दिया जाएगा तो नतीजे क्या होंगे? धार्मिक दृष्टि से अगर देखा जाए तो Sahariya जनजाति के लोग होली, रक्षाबंधन, दीपावली जैसे त्योहार मनाते हैं। वो देवी दुर्गा और हनुमान की उपासना तो करते ही हैं, साथ ही उनके एक रोचक देवता वीर तेजाजी भी होते हैं। करीब करीब बारहवीं तेरहवीं शताब्दी के वीर तेजाजी को भगवान शिव का अवतार माना जाता है और राजस्थान के करीब करीब सभी क्षेत्रों में वो पूज्य देवता होते हैं। वीर तेजाजी ने अपनी जीभ पर सांप को काटने दिया था, जिससे उनकी मृत्यु हुई थी और बदले में सांप ने वरदान दिया था कि वीर तेजाजी के भक्तों को सर्पदंश से मृत्यु का सामना नहीं करना पड़ेगा। इसे मानते हुए उनके भक्त भादों की शुक्ल पक्ष की दशमी को मेला भी लगाते हैं। ऐसे मेलों का आकर्षण सर्पदंश को अच्छा भाग्य लाने वाला मानने वाले लोग भी होते हैं। यानी कि त्योहारों, देवी देवताओं को देखते हुए ये कहा जा सकता है कि Sahariya जनजाति के लोग हिंदू होते हैं। जनजातीय क्षेत्रों में धर्म परिवर्तन के लिए जोर लगाते मिशनरियों के प्रयास किसी से छुपे हुए नहीं हैं। हाल में ही कुछ भाजपा शासित राज्यों में इसके विरुद्ध कानून बनाने की कवायद भी शुरू हुई है। बीमारियों और गरीबी से जूझता एक समुदाय मिशनरियों और धर्म परिवर्तन करवाने वालों के लिए कैसा होगा, इसके बारे में कुछ भी कहने की जरूरत नहीं है। जिन्हें घर से बेघर कर दिया गया होगा वो असंतुष्ट होंगे और माओवादियों को भी Sahariya जनजाति में आज शिकार नजर आ ही रहे होंगे, ये भी पक्की बात है। हाँ, मुख्य धारा की मीडिया अगर पूरे दिन केवल चीते दिखाने के बदले थोड़ी देर इस समस्या पर भी बात करती तो संभवतः अधिकारी नेतागण इस समस्या के निदान के लिए, Sahariya समुदाय के भले के लिए कुछ सोचते। अफसोस, भारत के ब्रेकिंग न्यूज के काल में ऐसा कुछ भी नहीं होता।